namaskar dosto, स्वागत है एक और नई वीडियो में। मेरा नाम है pradeep, आप देख रहे हैं technology up. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Axis Bank का जो neo credit card है उसके बारे में। आपको Axis Bank के neo credit card के बारे में इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी आपको मिलेगी, फीस एंड चार्जेस की, बेनिफिट की और कैसे अप्लाई करना है, कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, ए टू जेड जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो अगर आप भी Axis Bank के neo credit card के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरी देखिएगा, अच्छी तरह से समझिएगा। तो सबसे पहले तो बात करते हैं Axis Bank का जो neo credit card है उसके फीस एंड चार्जेस के बारे में। तो यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि अभी जो है ना, ये जो कार्ड है इस पर ऑफर चल रहा है। ऑफर ये चल रहा है कि अगर अभी आप अप्लाई करते हो तो आपको किसी भी तरीके की कोई भी ज्वाइनिंग फीस नहीं देनी और ना ही आपको जो है एनुअल फीस देनी है। यानी कि ये जो क्रेडिट कार्ड है Axis Bank का neo credit card, ये आपको अभी जो है लाइफ टाइम जो है फ्री में मिल रहा है। अगर आपको अप्लाई करना है, लेने की सोच रहे थे तो मौका है, आप अप्लाई कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा और कमेंट में मैंने पिन कर दिया, वहां से अप्लाई कर सकते हो। अभी ये जो ऑफर है लिमिटेड टाइम ऑफर है, उसके बाद जो है ये चार्ज करते हैं, एनुअल फीस भी आपको देनी रहेगी और जो है ज्वाइनिंग फीस भी आपको देनी रहेगी। कितनी देनी रहेगी वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो देखिए अभी बात करते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में कि अभी इस कार्ड पर ऑफर चल रहा है तो किसी भी तरीके का आपको जो है कोई भी ज्वाइनिंग फीस और एनुअल फीस आपको नहीं देनी। अब पता नहीं कब तक ये ऑफर चलेगा, बट जो भी ऑफर रहते हैं वो एक लिमिटेड टाइम ऑफर रहते हैं। ऑफर खत्म होने के बाद आपको जो है अगर ये क्रेडिट कार्ड आप लेते हो तो आपको जो है ज्वाइनिंग फीस देनी रहेगी टू फिफ्टी रुपये, दो सौ पचास रुपये आपको देने रहेंगे। और एनुअल फीस की बात करें तो पहले साल फर्स्ट ईयर नील है, यानी कि कुछ भी नहीं देना। सेकंड ईयर आपको जो है सेकंड ईयर से आपको टू फिफ्टी जो है आपको देना रहेगा, टू फिफ्टी दो सौ पचास रुपये आपको जो है सेकंड ईयर से आपको देना रहेगा, फिर हर साल आपको पे करना रहेगा। तो ये हो गया इसका ज्वाइनिंग फीस और एनुअल फीस। अब यहाँ पर बात करते हैं कैश विड्रॉ फीस के बारे में। देखिए सबसे पहले तो मैं आपको अपनी पुरानी वीडियो में भी कहता आया हूं कि अगर आपके पास किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो कभी भी आप जो है कैश विड्रॉ मत कीजिए, क्योंकि कैश विड्रॉ अगर आप करते हो ना तो काफ़ी ज़्यादा आपको जो है चार्जेस जो है पे करना रहता है। तो यहाँ पर भी इन्होंने बता रखा है कैश विड्रॉ फीस का कि अगर आप कैश विड्रॉ करते हो तो उसका जो है 2.5% आपको देना रहेगा और मिनिमम बता रखा है पाँच सौ रुपये। अब यहाँ पर मैंने एक एग्जाम्पल भी यहाँ पर दे रखा है। देखिए अगर आप एक हज़ार रुपये विड्रॉ करते हो तो उसका 2.5% हो गया पच्चीस रुपये, बट यहाँ पर इन्होंने मिनिमम बता रखा है 500, तो फिर आपको पे करना रहेगा टोटल पंद्रह सौ रुपये। अब यहाँ पर मैं आपको जो है एक एग्जाम्पल और दिखा देता हूँ। मान लीजिए अगर आप तीस हज़ार रुपये विड्रॉ करते हो, ठीक है, तीस हज़ार, तो इसका हो गया 2.5 और इसको भाग देते हैं सौ से, हंड्रेड से, तो यहाँ पर हो गया सात सौ पचास रुपये, यानी कि पाँच सौ से ये ज़्यादा है तो फिर तीस हज़ार सात सौ पचास रुपये आपको पे करने रहेंगे। यानी कि मिनिमम जो है यहाँ पर बता रखा है पाँच सौ रुपये आपको पे करने रहेंगे। पाँच सौ से कम अगर अमाउंट बनती है तो मिनिमम पाँच सौ रुपये आपको पे करने रहेंगे। अब इसके बाद दूसरा यहाँ पर बात करते हैं फाइनेंस चार्जेज के बारे में। देखिए, अगर आप कोई शॉपिंग करते हैं, कहीं पर जो है क्रेडिट कार्ड से बिल पेमेंट करते हैं और समय पर अगर आप पेमेंट नहीं करेंगे तो उसका जो है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो है यहाँ पर जो है चार्ज यहाँ पर ये ले रहे हैं 3.6 परसेंट पर मंथ के हिसाब से, एनुअल हो गया 52.86 पर एनुअल के हिसाब से। तो समय पर अगर आप भुगतान नहीं करेंगे, समय पर पेमेंट नहीं करेंगे तो आपको जो ये फाइनेंस चार्जेज आपको देने रहेंगे, जो कि है 3.6 परसेंट पर मंथ के हिसाब से। चार्जेस तो आपको देने रहेंगे, उसके साथ साथ जो है ओवर ड्यू पेनल्टी और लेट पेमेंट फीस भी आपको देनी रहेगी इस चार्जेस के साथ साथ। अगर आपकी जो पेमेंट है वो पाँच सौ रुपये तक है तो फिर किसी भी तरह की कोई भी आपको जो है लेट पेमेंट फीस नहीं देनी। अगर आपकी जो पेमेंट है पाँच सौ एक रुपये से लेकर पाँच हज़ार के बीच में है तो फिर आपको पाँच सौ रुपये आपको पे करना रहेगा। और अगर आपकी जो पेमेंट है पाँच हज़ार एक से लेकर दस हज़ार रुपये के बीच में है तो फिर आपको साढ़े सात सौ रुपये पे करना रहेगा। और अगर आपकी दस हज़ार से ज़्यादा है तो फिर आपको बारह सौ रुपये आपको जो है पे करने रहेंगे। यानी कि आपको जो है ये जो चार्जेज है मंथली चार्जेज, इसके साथ साथ आपको जो है लेट पेमेंट फीस भी आपको पे करना रहेगा। तो भाई देखिए, समय पर आप जो पेमेंट कीजिए, अगर समय पर पेमेंट नहीं करेंगे तो आपको जो है चार्जेज देना रहेगा, लेट पेमेंट फीस देनी रहेगी और इसके साथ साथ आपका जो सिविल स्कोर है वो भी खराब हो जाएगा। फिर बाद में उसको ठीक करना, रिकवर करना काफ़ी जो है टाइम लग जाता है। तो ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। अब यहाँ पर बात करते हैं दूसरे चार्जेज की, ओवर लिमिट पेनल्टी की। यानी कि आपका जो क्रेडिट कार्ड है उस पर जो अमाउंट है उससे ज़्यादा अगर आप स्पेंड करते हो, एक फिक्स अमाउंट रहती है कि भाई इतनी अमाउंट तक आप जो स्पेंड कर सकते हो, यूज कर सकते हो, अगर उससे ज़्यादा आप करोगे तो यहाँ पर बता रखा है, तो उससे ज़्यादा जितनी भी अमाउंट आप यूज करोगे, जो आप आपकी एक लिमिट क्रॉस हो जाती है उसके बाद, तो उसका आपको जो है 2.5% आपको जो है चार्जेस देना रहेगा। और यहाँ पर बता रखा है मिनिमम पाँच सौ रुपये, सेम इस तरह का केस रहेगा। ठीक है, जैसे कि एक हज़ार रुपये आपने एक्स्ट्रा स्पेंड कर लिया तो उसका 2.5% हो गया पच्चीस रुपये, बट आपको मिनिमम पे करना रहेगा पाँच सौ रुपये, तो वापस आपको पंद्रह सौ रुपये आपको पे करने रहेंगे। तो आपकी जो क्रेडिट कार्ड की जो लिमिट है उसी को ही जैसे स्पेंड कीजिए, उसी को यूज कीजिए, उससे ज़्यादा आप जो स्पेंड मत कीजिए, अदरवाइज आपको जो है ओवर लिमिट पेनल्टी भी देनी पड़ जाएगी। इसके साथ साथ फ्यूल सरचार्ज ट्रांजैक्शन के बारे में बात करते हैं, तो अगर आप पूरे इंडिया में कहीं पर भी जो है फ्यूल आप लेते हो इस क्रेडिट कार्ड से, तो आपको उसका एक परसेंट आपको देना रहेगा चार्ज। एक परसेंट यानी कि तीन सौ रुपये का फ्यूल आपने डलवाया तो उसका एक परसेंट हो गया तीन रुपये। तो ये जो है फ्यूल ट्रांजैक्शन सरचार्ज भी आपको देना रहेगा इस क्रेडिट कार्ड पे एक परसेंट का। इसके साथ साथ रेंट ट्रांजैक्शन फीस भी आपको एक परसेंट देना रहेगा। और अगर आप कोई भी फॉरेन करेंसी में ट्रांजैक्शन करते हो, कोई पेमेंट करते हो फॉरेन करेंसी में, तो जो पेमेंट आपने करी है उसका 3.50% आपको जो ट्रांजैक्शन जो है फीस आपको देनी रहेगी। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि मान लीजिए आपने तीस हज़ार रुपये की जो है फॉरेन करेंसी में ट्रांजेक्शन करी तो उसका हो गया थ्री पॉइंट फाइव ज़ीरो और यहाँ पर भाग देते हैं यहाँ पर सौ से, तो एक हज़ार पचास रुपये, यानी कि इकतीस हज़ार पचास रुपये आपको पे करना रहेगा। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि अगर आप फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शन करते हो तो फिर आपको जो है थ्री पॉइंट फाइव जीरो जो है ट्रांजैक्शन फीस आपको देनी रहेगी। तो ये इसके मेन जो इसके इनके चार्जेज, फीस एंड चार्जेज हैं जो कि मैंने आपको बता दिया। बाकी इसमें कुछ बदलाव होता है आगे चलकर तो फिर एक जो है सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो एक और बना देंगे। अब यहाँ पर बात करते हैं फ्यूचर एंड बेनिफिट के। इस कार्ड को अगर आप लेते हो तो आपको क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, क्या-क्या आपको बेनिफिट मिलते हैं। सबसे पहले तो देखिए, जैसे ही ये कार्ड आपको मिल जाता है उसके 30 दिन के अंदर आप एक्टिवेट करके कोई भी यूटिलिटी बिल पेमेंट करते हो तो उस पर आपको जो है 100% कैशबैक आपको मिलेगा। यूटिलिटी बिल जैसे कि मोबाइल रिचार्ज हो गया, गैस का बिल हो गया, टेलीफोन का बिल हो गया, है ना, बिजली का बिल हो गया। तो जैसे ही आपको आज क्रेडिट कार्ड मिला और इसके अगले 30 दिन तक अगर कोई भी आप जो यूटिलिटी बिल पेमेंट करते हो तो उस पर आपको 100% कैशबैक मिलेगा। बट ये जो कैशबैक रहेगा मैक्सिमम तीन सौ रुपये का आपको मिलेगा। तो पहला तो जो है एक्टिवेशन बेनिफिट आपको ये मिलता है। दूसरा जो बेनिफिट मिलता है वो पेट से रिलेटेड है। अगर आप जोमेटो पर जो है ऑर्डर करते हो तो आपको 40% का आपको जो है ऑफ मिलेगा जोमेटो पर। बट यहाँ पर बता रखा है कि ये जो है आप महीने में ओनली दो बार जो है बेनिफिट आप ले सकते हो और मिनिमम जो है यहाँ पर ऑर्डर आपको करना पड़ेगा दो सौ रुपये का और मैक्सिमम डिस्काउंट आपको एक सौ बीस रुपये पर ऑर्डर के हिसाब से आपको मिलेगा। महीने में दो बार ही इसका आपको बेनिफिट ले सकते हो, यानी कि अगर आप दो सौ रुपये का ऑर्डर करते हो, महीने में दो बार ऑर्डर किया, चार सौ रुपये का ऑर्डर हो गया, तो आपको कितना बेनिफिट मिला, दो सौ चालीस रुपये का। तो दूसरा आपको ये जो है ये बेनिफिट मिलता है जोमेटो पर 40% का ऑफ। बट इसके लिए जो है कंडीशन कर रखी है कि दो सौ रुपये आपको मिनिमम जो दो सौ रुपये का ऑर्डर करना पड़ेगा और महीने में दो बार ही आप जो है इसका बेनिफिट ले सकते हो, डिस्काउंट ले सकते हो और मैक्सिमम जो डिस्काउंट रहेगा पर ऑर्डर वो एक सौ बीस रुपये रहेगा। इसके साथ साथ अगला जो बेनिफिट मिलता है आपको, अगर आप पेमेंट करते हो अमेजोन पे के माध्यम से यूटिलिटी बिल का, तो आपको पाँच परसेंट का आपको जो है ऑफ मिलेगा। यूटिलिटी बिल जैसे कि मोबाइल रिचार्ज हो गया, ब्रॉडबैंड पेमेंट हो गया, डीटीएच रिचार्ज हो गया, इस तरह के। और यहाँ पर बता रखा है कि इसका जो बेनिफिट है आप महीने में ओनली एक बार ले सकते हो, बट इसके लिए आपको जो है मिनिमम जो है ट्रांजैक्शन करनी पड़ेगी दो सौ निन्यानवे रुपये की और आपको जो है मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा एक सौ पचास रुपये का। 298 का अगर आप पेमेंट करते हो तो आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। मिनिमम आपको जो है 299 का जो है आपको ट्रांजैक्शन करनी पड़ेगी, तभी आपको जो है ये डिस्काउंट मिलेगा और मैक्सिमम डिस्काउंट जो है वन फिफ्टी रुपये आपको मिलेगा। महीने में एक बार ही आप जो है इसको अवेल कर सकते हो, ले सकते हो ये बेनिफिट। चलिए अगले बेनिफिट की तरफ बढ़ते हैं।
अब यहाँ पर बता रखा है कि अगर आप ब्लिंकिट हो गया, मिंत्रा हो गया, बुक माई शो पर अगर आप बुक माई शो पर कोई टिकट बुक करते हो, मिंत्रा पर ऑर्डर करते हो, ब्लिंकिट पर कोई सामान ऑर्डर करते हो, तो आपको जो है टेन परसेंट आपको ऑफ मिलेगा। बट इसमें भी कंडीशन है, जैसे कि यहाँ पर माई मिंत्रा पर अगर कोई ऑर्डर करते हो तो आपको जो है टेन परसेंट डिस्काउंट आपको मिलेगा, बट मिनिमम जो ऑर्डर है वो पाँच सौ रुपये का होना चाहिए। अगर फोर नाइन्टी नाइन का ऑर्डर करते हो तो फिर आपको जो ये डिस्काउंट नहीं मिलेगा, मिनिमम पाँच सौ रुपये का ऑर्डर आपको करना रहेगा। इसी तरह से बुक माई शो से अगर आप कोई टिकट बुक करते हो तो फिर आपको जो है टेन परसेंट जो है डिस्काउंट मिलेगा और ये डिस्काउंट जो है महीने में एक बार ले सकते हो। मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिलेगा आपको सौ रुपये का। इसके साथ साथ ब्लिंकिट से कुछ ऑर्डर करते हो तो आपको जो है टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा, बट इसका जो है मिनिमम जो ऑर्डर है अमाउंट की वो रहेगी सेवन फिफ्टी की, यानी कि सात सौ पचास रुपये की। और ये जो है महीने में एक बार ही आप जो है बेनिफिट ले सकते हो और जो मैक्सिमम बेनिफिट आपको मिलेगा वो दो सौ पचास रुपये तक का आपको मिलेगा। चलिए इसके साथ साथ अगला जो बेनिफिट मिलता है आपको ईएमआई का बेनिफिट मिलता है, यानी कि अगर आपने ढाई हज़ार यानी कि पच्चीस सौ रुपये का कोई भी आप ट्रांजैक्शन करते हो या फिर इससे ज़्यादा की ट्रांजैक्शन करते हो और आपके पास पेमेंट नहीं है, आप चाहते हो कि मैं ईएमआई में देना चाहता हूं, तो आप उसको ईएमआई में कन्वर्ट करवा सकते हो। ईएमआई में आप कन्वर्ट कराओगे तो उसकी जो रेंज है छः महीने से लेकर ट्वेंटी फोर मंथ के लिए आप जो है ईएमआई में कन्वर्ट करवा सकते हो। बट इसके लिए आपकी जो ट्रांजैक्शन है ईएमआई में कन्वर्ट कराने के लिए आपकी जो ट्रांजैक्शन है पच्चीस सौ रुपये होनी चाहिए, यानी कि पच्चीस सौ रुपये या फिर इससे ज़्यादा, ढाई हज़ार या फिर ढाई हज़ार से ज़्यादा की ट्रांजैक्शन होनी चाहिए, तभी आप उस अमाउंट को जो है ईएमआई में कन्वर्ट कर सकते हो। अगला बेनिफिट, इनके जो पार्टनर रेस्टोरेंट है वहाँ पर अगर आप डिनर के लिए जाते हो तो आपको फिफ्टीन वन फाइव परसेंट आपको जो है ऑफ मिलेगा। बट यहाँ पर बता रखा है कि आप इस बेनिफिट को महीने में दो बार ही ले सकते हो और मिनिमम जो है आपको ऑर्डर करना पड़ेगा, मिनिमम आपको ऑर्डर करना पड़ेगा पंद्रह सौ रुपये का और आपको मैक्सिमम जो है डिस्काउंट जो मिलेगा वो पाँच सौ रुपये का मिलेगा। यानी कि महीने में आपने दो बार जो है इनके जो भी पार्टनर रेस्टोरेंट है वहाँ पर गए खाना खाने के लिए और वहाँ पर आपने जो है पंद्रह सौ रुपये का ऑर्डर किया तो आपको जो है पाँच सौ रुपये का आपको बेनिफिट मिलेगा। तो महीने में दो बार आप गए और आपने जो है तीन हज़ार रुपये का खाना खाया तो मंथली आपका जो बेनिफिट होगा वो होगा एक हज़ार रुपये का और इसको आप जो है महीने में दो बार ही जो है आप डिस्काउंट ले सकते हो। अब यहाँ पर अगला जो बेनिफिट है यहाँ पर है, यहाँ पर जीरो लॉस्ट कार्ड लाइबिलिटी की। अब इसका मतलब ये है कि अगर आपका जो क्रेडिट कार्ड है वो खो जाता है और उसके बाद अगर उस क्रेडिट कार्ड से कोई ट्रांजैक्शन होती है तो फिर आपको किसी भी तरीके का कोई भी नुकसान नहीं होगा, आपको कुछ भी पेमेंट नहीं करनी रहेगी। बट उसके लिए कंडीशन ये है कि जैसे आपका क्रेडिट कार्ड खो जाता है, गुम हो जाता है, तो आपको इनका जो कस्टमर केयर है वहाँ पर कॉल करके आपको बताना पड़ेगा, फ़ोन करना पड़ेगा कि मेरा जो क्रेडिट कार्ड है वो खो गया है, गुम हो गया है। उसके बाद कस्टमर केयर कस्टमर केयर पर आपने कॉल कर दिया, उसके बाद कोई भी ट्रांजैक्शन होती है, कोई भी जो है यूज करता आपके क्रेडिट कार्ड को, तो आपकी कोई भी टेंशन नहीं है, किसी भी तरीके का आपको कोई भी पेमेंट नहीं करनी रहेगी। तो इस क्रेडिट कार्ड पे आपको जो है जीरो लॉस्ट कार्ड लाइबिलिटी भी आपको मिलती है। अब चलिए अगले बेनिफिट की तरफ बढ़ते हैं।
अब यहाँ पर बात करते हैं रिवार्ड बेनिफिट की। तो देखिए या आप इस क्रेडिट कार्ड के माध्यम से अगर आप दो सौ रुपये स्पेंड करते हो, टू हंड्रेड रुपये आप स्पेंड करते हो, चाहे ऑनलाइन स्पेंड करो या फिर ऑफलाइन स्पेंड करो, तो दो सौ रुपये, टू हंड्रेड रुपये स्पेंड करने पर आपको जो है एक एज रिवार्ड पॉइंट आपको मिलता है, जिसको आप इनका जो एज रिवार्ड का जो सेक्शन है वहाँ पर जाकर आप जो है इनका जो भी प्रोडक्ट रहता है, जो भी चीज़ रहती है, उसको आप जो है अवेल ले सकते हो, ग्रैब कर सकते हो। तो आपको ये भी बेनिफिट मिलता है, रिवार्ड बेनिफिट। टू हंड्रेड रुपये स्पेंड करने पर एक एज रिवार्ड पॉइंट आपको मिलेगा। तो ये है इनके बेनिफिट्स जो कि आपको क्रेडिट कार्ड पर मिलते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं एलिजिबिलिटी की, कैसे आप अप्लाई कर सकते हो, क्या-क्या आपको इसके लिए देना रहेगा। तो एलिजिबिलिटी इसकी ये है कि आपकी जो एज है 18 से लेकर 70 ईयर के बीच में होनी चाहिए, यानी कि 18 साल से 70 साल के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। और मात्र 4 डॉक्यूमेंट आपको देने रहेंगे। पहला तो आपको देना रहेगा आपका पैन कार्ड, दूसरा आपको देना रहेगा आपको अपना इनकम प्रूफ, थर्ड आपको देना रहेगा आपका आइडेंटिटी प्रूफ, चौथा आपको देना पड़ेगा रेजिडेंस प्रूफ। रेजिडेंस प्रूफ में आप पासपोर्ट भी दे सकते हो, राशन कार्ड भी दे सक-, दे सकते हो, इलेक्ट्रिसिटी बिल भी दे सकते हो, लैंडलाइन टेलीफोन का बिल भी दे सकते हो। आइडेंटिटी प्रूफ में आप जो पासपोर्ट दे सकते हो, ड्राइविंग लाइसेंस दे सकते हो, पैन कार्ड दे सकते हो, आधार कार्ड दे सकते हो, इनकम प्रूफ आपको देना रहेगा। तो मैंने आपको जो है Axis Bank का जो ये neo credit card है इसके बारे में कंप्लीट जानकारी दे दी। इसके बावजूद भी अगर आपके मन में कोई डाउट रह गया है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आपका जो भी कमेंट रहे उसका आंसर देने की। बाकी अगर आपको इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करना है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन का जो लिंक मैंने दे रखा है डायरेक्ट Axis Bank का, वहाँ से आप जो अप्लाई कर सकते हो, और कॉमेंट भी मैंने पिन कर दिया है। और ऐसी वीडियो आगे भी पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आप चाहते हो कि किसी दूसरे क्रेडिट कार्ड के बारे में मैं आपको बताऊं, उसके ऑफर बेनिफिट जैसा कि मैंने इस वीडियो में आपको बताया है, ऐसे मैं आपको कंप्लीट जानकारी दूं तो आप जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, उसके ऊपर भी जो एक सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो हम बनाएंगे। तो आज की वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक जरूर करना और आगे इस तरह की हेल्पफुल नॉलेज वीडियो पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज की वीडियो में इतना ही था, मिलते जल्द एक और नई जानकारी के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, बाय बाय, टेक केयर।